हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल नोटिफिकेशन को ज़रूर दबाएं।
Jyotish Ratan Kendra चैनल पर हमारे आप सभी प्रिय दर्शक गणों का बहुत बहुत हार्दिक स्वागत और अभिनंदन। प्रिय साथियों, मैं हूं आचार्य पंडित सर्वदानंद शर्मा। मेरी ओर से भी आप सभी को बहुत बहुत प्यार भरा नमस्कार। तो साथियों, आज की जो चर्चा है ये आपके अपने मनपसंद कार्यक्रम को लेकर के है और इस कार्यक्रम का नाम है मंथली लव राशिफल। जी हाँ, मासिक लव राशिफल। और ये जो मंथली लव राशिफल है प्रिय साथियों, ये जुलाई 2024 का है। साथियों, आज की जो चर्चा होगी इस कार्यक्रम के दौरान, जो हमारे मेष लगन राशि के जो मित्र हैं, यानी कि जिनका एरीज असेंडेंट बनता है, उनके विषय में बात करेंगे और जानेंगे कि भाई आपकी जो लव लाइफ है इस जुलाई 2024 में कैसी जाने वाली है या किस प्रकार के रिजल्ट्स आपकी अपनी लव लाइफ से रिलेटेड आपको मिलने जा रहे हैं अपने जीवन में। तो प्रिय साथियों, उसके लिए जैसा कि आप में से हमारे जो पुराने जो हमारे व्यूअर्स हैं, जो हमारे दर्शक गण हैं, जो जानते हैं इस बात को कि हम मेनली फाइव पॉइंट्स पर हमारी डिस्कशन होती है, क्योंकि उन फाइव पॉइंट्स में ही सारी चीज़ें इंक्लूड हो जाती हैं इस मैटर से रिलेटेड। अब वो क्या है, नंबर एक तो है कि जो सिंगल जातक हैं, अब जो सिंगल जातक हैं उनकी लाइफ में कोई उनका मित्र अभी तक नहीं बना, बना तो चला गया कुछ समय रह करके, तो आज भी आप एक तरीके से सिंगल ही हैं। तो अगर आप सिंगल हैं तो ये जुलाई 2024 कुछ आपके लिए कुछ प्रॉमिसिंग है आपके मित्र को लेकर के कि भाई कुछ ग्रहों की तरफ से इस बात का कुछ संकेत है अच्छा कि आपका कोई अच्छा मित्र बने, या आप जिस मित्र को अपना मित्र बना करके उसके साथ आगे संबंध डेवलप करना चाहते हैं अपने, वो हों। तो ये सब चीज़ें जो हैं जानेंगे सिंगल जातकों के लिए अपने इस जुलाई 2024 के मंथली लव, लव राशिफल के द्वारा। दूसरा पॉइंट हमारा रहेगा कि आप लिव इन रिलेशन में हैं या आपका कहीं लव अफेयर चल रहा है, तो इस जुलाई 2024 में आप मेष लगन राशि के जातकों की कितनी आप उसको एंजॉय कर पाएंगे या कितना बेटर रिजल्ट आपको मिलेंगे, या कहीं ऐसा तो नहीं है कि कोई और दूसरी समस्या आपके बीच में या आपके इस लव लाइफ में खड़ी ना हो जाए, आपको डिस्टर्ब ना हो, आप डिस्टर्ब ना हो जाएं, आप टेंशन में ना आ जाएं, कोई ऐसा तो नहीं है ग्रहों का योग, ये जानेंगे। पॉइंट नंबर थ्री रहेगा कि आप अगर मैरिड कपल हैं, यानी कि अगर आप विवाहित हैं, महिला हैं चाहे पुरुष हैं, तो आपका वैवाहिक जीवन कैसा रहने वाला है जुलाई 2024 में मेष लगन राशि के जातकों का। नंबर चार पॉइंट होगा कि आप मैरिड भी हैं, शादीशुदा हैं, लेकिन आपका ये मानना है, आपका ऐसा कहना है कि हम पहले से ही रिलेशनशिप में कहीं चल रहे हैं, शादी से पहले से या शादी के बाद से, वो तो एक अलग बात हो गई, लेकिन आपका ये मानना है कि भाई हमारा तो पहले से चल रहा है, काफ़ी पहले से कहीं। तो अब आप बताएं कि जुलाई 2024 हमारे इस एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर्स को लेकर के कैसा रहेगा, तो इस बात पर भी चर्चा जरूर करेंगे। और अंत में बात करेंगे कि यदि आप पहले से अपने किसी मित्र के साथ आपके कुछ संबंध चल रहे थे, बने हुए थे, प्रेमी हो या प्रेमिका, लेकिन किसी कारणवश आप दोनों को अलग होना पड़ गया और अलग होने के कारण तनाव भी बीच में काफ़ी हो गया, बोलचाल तक बंद हो गई, किसी भी तरीके का कोई कॉन्वर्सेशन नहीं रहा आपसी बीच में, मिलना जुलना सब बंद हो गया और सोशल मीडिया तक पर भी आपने एक दूसरे को ब्लॉक कर दिया या उन्होंने आपको कर दिया। तो लेकिन अब मसला ये है, प्रश्न ये उठता है कि वो सब चीज़ें हो गई, लेकिन अब कुछ गैप के बाद, कुछ लंबे समय के बाद आप ऐसी इच्छा रखते हैं कि आपका अपने उस पुराने मित्र जिसके साथ ब्रेकअप या सेपरेशन हुआ है उसी के साथ आप दोबारा से अपने जो संबंध है उस एक तरीके से रीयूनियन चाहते हैं, आप रिवाइवल चाहते हैं अपने उस उन संबंधों का। तो क्या ये जुलाई 2024 इस बात का प्रॉमिस करेगा ग्रहों के आधार पर कि आप इसमें सक्सेस होंगे या नहीं होंगे? तो ये सारी चर्चाएं हम इस कार्यक्रम के दौरान आपके साथ करने वाले हैं, मेष लगन राशि के जो हमारे मित्र हैं। तो सबसे पहले जानेंगे जो हमारे सिंगल जातक हैं, उनके विषय में बात करेंगे। प्रिय साथियों, मैं बताना चाहूँगा कि जो आप हमारे सिंगल जातक हैं मेष लगन राशि के, देखिए एक जुलाई से लेकर के एक जुलाई से और 19 जुलाई तक के बीच की पहले मैं बात करूंगा। 19 जुलाई तक क्या है कि आप जिसको भी पसंद कर रहे हैं या जिसको आपने पसंद किया है या जिसको आप अपना मित्र बनाना चाहते हैं, जैसा भी आप समझ लें, इनमें से कोई भी बात, तो क्या होगा कि आपको उस मित्र, हालांकि उस मित्र का आपको पूरी तरह से सपोर्ट मिलेगा, पूरी तरह से उनका कोऑपरेशन भी आपको रहेगा आपके लिए, लेकिन कुछ चीज़ें ऐसी हो सकती हैं आपके दिमाग में, आप ऐसी चीज़ों को नोटिस कर सकते हैं, अपने उस मित्र में देख सकते हैं या कुछ दिखाई दे सकती हैं ऐसी चीज़ें जो आपकी जानकारी में भी आ सकती हैं कि आप उनसे देख करके ऐसी चीज़ों को खुश ना हो, यानी कि वो आपकी इच्छा के अनुरूप ना हो। ऐसी कुछ चीज़ें, चाहे वो आपके मित्र की हैबिट्स हों या फिर ऐसी कोई बात उनके मुंह से निकल जाए या कोई ऐसी बात अनायास उनके मुंह से निकल गई हो, तो कोई भी ऐसी चीज़ हो सकती है एक तारीख से लेकर उन्नीस तारीख तक के बीच में कि आप उन्हें पसंद तो करते हैं, लेकिन कहते हैं ना भाई मुझे ये सब बातें पसंद हैं लेकिन इस व्यक्ति की ये आदत पसंद नहीं है, इस व्यक्ति के अंदर जो ये कमी है ना ये मुझे प... तो कुछ ऐसा ही आपके भी केस में होने की संभावना बनती है एक जून से एक जुलाई से लेके उन्नीस जुलाई के बीच में। हालांकि ऐसा नहीं है कि आप उनको एक तरीके से उनसे संबंध खत्म कर देंगे या कोई उन, उनके साथ बातचीत नहीं करेंगे या मिलना जुलना बंद कर देंगे, ऐसा नहीं है। बस थोड़ा सा यही रहेगा कि कुछ चीज़ों को लेकर के आपके मन में कुछ शंकाएं रहेंगी या कुछ चीज़ों को लेकर के आप परेशान रह सकते हैं कि भाई जो मैं नहीं चाहता था, जैसा मुझे पसंद, जो चीज़ें पसंद नहीं है वो चीज़ें कुछ इस व्यक्ति के अंदर मुझे उसकी झलक दिखाई दे रही है या कुछ ऐसी चीज़ें, एक दो चीज़ मैंने नोटिस में मेरे आई हैं।
तो उन चीज़ों को लेकर के आप थोड़े से डिस्टर्ब हो सकते हैं। लेकिन मैं आपको बताना चाहूँगा प्रिय साथियों कि महामध्य के उपरांत, महामध्य तक तो, माह के मध्य तक तो कुछ ऐसी आपकी मानसिक स्थिति रहने वाली है अपने मित्र को लेके। मन ही मन आपके ये चीज़ें चलेंगी, आप सोच विचार करते रहेंगे। और माह के मध्य से माह के अंत के बीच का जो समय होगा उसमें किस प्रकार की चीज़ें रहेंगी वो मैं अब आपको बता रहा हूं। उसमें निश्चित रूप से सुधार के संकेत हैं और आप जब थोड़ा सा अपने दिमाग पर भी जोर देंगे कि क्या वाकई ये चीज़ें गलत हैं या सिर्फ मेरी सोच के कारण ही गलत हैं, मैं इनको गलत मानता हूं इसलिए गलत है, या सामाजिक दृष्टिकोण से भी गलत है, फिर आप थोड़ा सा अपना माइंड अप्लाई करेंगे महामध्य के उपरांत और फिर आप इस कंक्लूजन पर पहुंचेंगे कि नहीं भाई, मुझे ही चीज़ें गलत लगती हैं, मैं ही गलत समझता हूं, ऐसी बात नहीं है कि ये जो भी देखेगा वही कहेगा कि गलत है या उसके दृष्टिकोण से या किसी भी दृष्टिकोण से ये चीज़ें सही नहीं है, किसी भी एंगल से सही नहीं है, ऐसा नहीं है। तो फिर आप किसी अच्छे पॉजिटिव उस पर पहुंचेंगे, एक तरीके से पॉजिटिव सोच हो जाएगी आपकी उन चीज़ों को लेकर के आपके और आपका मित्र का और आपके बीच में महामध्य के बाद काफ़ी अच्छी बॉन्डिंग बढ़ेगी, बहुत अच्छी आपसी समझ और सूझबूझ के कारण आप दोनों की मित्रता में मजबूती भी आएगी। और ये मित्रता मैं अब क्योंकि july 2024 की बात चल रही है आपके साथ, तो इसलिए जुलाई की ही बात करेंगे। वैसे तो ये मित्रता मैं अगर बताऊं, अगर मैं अगस्त का लेकर के आऊँगा जब आपके सम्मुख मंथली लव राशिफल, तो मैं कुछ और आगे की भी बातें करूंगा, यानी कि कुछ और पॉजिटिव बातें करूंगा। ग्रहों की स्थिति आगे इतनी इंप्रूव होने जा रही है और धीरे धीरे तो ये चीज़ें धीरे धीरे आपकी लाइफ में जो सिंगल जातक हैं मेष लगन राशि के, धीरे धीरे इंप्रूवमेंट की तरफ है, पॉजिटिव साइन है और एक दूसरे के नज़दीकी आपकी बढ़ेंगी नज़दीकियां और एक दूसरे के बीच में आपकी अंडरस्टैंडिंग डेवलप होगी अच्छी और सूझबूझ से आप आगे बढ़ेंगे, तो एक अच्छा साइन है। अब आप देखिए, ये तो ग्रहों के संकेत हैं जो हमने आपको समय अनुसार बताया कि ये इस समय पर ये डेवलपमेंट रहेगा, इस समय पर ये डेवलपमेंट रहेगा आपके लिए। लेकिन अब इसका कितना लाभ आप ले सकते हैं ये डिपेंड करेगा आप पर। जैसे जैसे चीजें हमने बताई हैं उसी के अनुसार अगर आप चलते हैं तो निश्चित रूप से आप संतुष्ट रहेंगे अपने इस संबंधों को लेकर के। प्रिय साथियों, मैं आपसे बताना चाहूंगा कि देखिए, एक विवाह का भी योग बनेगा।
इसी माह बनेगा और ये बनेगा 16 जुलाई से लेके 31 जुलाई के बीच में विवाह का भी योग बनेगा। लेकिन उसमें कुछ थोड़ी बहुत समस्याएं भी आएंगी आपके सामने। ऐसा नहीं है कि विवाह का योग तो बन गया है, अब हमने बात कर ली घर के लोगों से, सब कुछ हो गया, उनका भी कंसेंट मिल गया, चलो भाई शादी कर लेते हैं, इतना भी थोड़ा इजी नहीं होगा। इन चीज़ों में थोड़ी कुछ दिक्कतों का भी सामना आपको करना पड़ सकता है, इसकी उम्मीद भी काफ़ी अच्छी है। विवाह का तो योग जरूर है, इससे इनकार हम नहीं करते। 16 तारीख से लेकर 31 हमने बता दी आपको, और विवाह संपन्न कर भी सकते हैं, लेकिन थोड़ी बहुत उसमें कुछ परेशानियों का सामना, कुछ तकलीफ कठिनाइयों का सामना भी करना पड़ सकता है। लेकिन अगर आप अपना माइंड सेट करके चल रहे हैं कि नहीं विवाह भी करना है, तो भाई विवाह भी कर सकते हैं, ये हम आपसे कहना चाह रहे हैं। सिंगल जातक डबल हो सकते हैं इस महीने में। थोड़ी बहुत परेशानियां उठानी पड़ेंगी, अगर आप उसके लिए तैयार हैं तो फिर आपको कोई नहीं रोक सकता। बहुत स्पष्ट शब्दों में कह रहे हैं। आगे बात करते हैं कि अगर आप लिव इन रिलेशनशिप में हैं या फिर आपका कहीं लव अफेयर चल रहा है, तो अब आपके रिलेशनशिप कैसी रहेगी मेष लगन राशि के जातकों की। मैं आपसे बताना चाहता हूं मेरे प्रिय साथियों कि देखिए, आपका जो वो मित्र है, जो आप मेष लगन राशि के जातक हैं, आपका जो वो मित्र है, तो उस मित्र के मित्रता को लेकर के आप किसी प्रकार का उस पर कोई संशय ना करें, ये आपके हक में अच्छा रहेगा। बेशक आपको कहीं ना कहीं कुछ ऐसा महसूस हो सकता है कि भाई ऐसा क्या, ये क्या हो गया, वो क्या कर लिया उसने, ऐसा क्यों कर दिया, वैसा क्यों कर दिया, ये कुछ इस तरीके के क्वेश्चन आपके माइंड में आ सकते हैं अपने मित्र के प्रति। लेकिन यहाँ पर हम कहेंगे कि अगर आप इन सारी चीज़ों को दिमाग से बाहर निकाल देते हैं और ये समझ करके कि ये मेरे मन का वहम है और कुछ नहीं है, और मुझे इन छोटी-छोटी बातों पर ज़्यादा इन चीज़ों को मतलब ध्यान नहीं देना चाहिए इन ऐसी चीज़ों पर, तो आप सुखी रहेंगे और आपकी रिलेशनशिप भी बरकरार रहेगी। और ये मैं आपको बताना चाहूँगा कि ये जो चीज़ें हैं जिसके लिए मैं आपको बोल रहा हूँ करने के लिए, ये माह के मध्य तक ज़्यादा रहेंगी। माह मध्य के उपरांत जो है आप अपने मित्रता का भी आनंद लेने वाले हैं, अच्छा आनंद लेंगे। और भाई आपके लिए चाहे आप लिव इन रिलेशनशिप में चल रहे हैं, चाहे आप चल रहे हैं लव अफेयर में, अगर आप चाहते हैं, आपकी प्लानिंग ऐसी कुछ है पहले से कि भाई अगर समय मिले और अच्छा समय आ जाए तो हम विवाह संपन्न कर लें, तो ये जुलाई का महीना आप मेष लगन राशि के जातकों के लिए सोलह सोलह जुलाई से लेके और महीने के अंत तक का जो समय है, ये विवाह का योग बना हुआ है। थोड़ी परेशानियां सामने जरूर आएंगी आपके लिए, इतना भी आसान तो नहीं होगा, लेकिन हाँ विवाह का योग है, विवाह संपन्न कर सकते हैं। इस बात के लिए हम आपसे कहना चाहते हैं ये बात। तो आप पूरा आनंद लेना चाहते हैं तो आनंद भी लेंगे और शादी करना चाहते हैं तो शादी भी हो जाएगी। आगे बात करना चाहेंगे कि भाई जो हमारे ऐसे जातक हैं कि जो विवाहित हैं, महिला है या फिर पुरुष है, साथियों मैं आपसे बताना चाहता हूं <clears throat> कि देखिए, आप जो महिला हैं या पुरुष हैं मेष लगन राशि के, तो जो आपका वैवाहिक जीवन है वो सामान्य से मध्यम चलने वाला है और थोड़ा बहुत सामान्य से मध्यम इसलिए कहा है कि बीच बीच में थोड़ा बहुत टकराव भी होता रहेगा कुछ चीजों को लेकर के, आपसी मतभेद, आपसी टकराव, कुछ ऐसी स्थिति भी पैदा हो सकती है आप दोनों के बीच में। लेकिन 12 जुलाई के बाद चीजों में सुधार होने के भी चांसेस बनते हैं। थोड़ा थोड़ा धीरे धीरे जो भी टेंशन है, तनाव है, परेशानी है, वो फिर आपकी कम होंगी और वैवाहिक सुख जो है वो सामान्य से मध्यम की ओर जाएगा। अब आगे बात करते हैं कि भाई आप विवाहित तो हैं लेकिन आपका कहीं एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर चल रहा है। अब एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर चल रहा है आपका मेष लगन राशि के जातकों का, या आप ये जानना चाहते हैं कि भाई हमारा तो है तो नहीं पहले से, तो क्या अब कोई संभावना है इस महीने में कि हमारा संबंध बने? देखिए, इस बात की पूरी संभावना है कि आपका पहले से भी संबंध हो और अभी भी बन बनने की पूरी संभावना है। लेकिन ये सिर्फ इस पूरे महीने में 1 जुलाई से और 12 जुलाई तक ही रहेगा, 12 दिन। अब आप 12 दिन में इसको एंजॉय कर सकते हैं तो कर लीजिए। 12 तारीख के बाद ग्रहों की स्थिति बदलने के कारण आप अपने उन एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर्स का पहले से भी बेशक क्यों ना हो, फिर आप उसको इतना एंजॉय नहीं कर पाएंगे। उसके फिर कुछ कारण होंगे, कोई भी कारण हो सकता है, चाहे आपके पास समय का अभाव हो, चाहे उनके पास समय का अभाव हो, या आप कहीं किसी कार्य से कहीं दूर चले जाएं, बहुत से कारण होते हैं। उनमें से कोई एक कारण ऐसा बन सकता है कि जिसमें मजबूरी के रहते आप अपने उस मित्र के साथ मिल ना पाएं या उसको समय ना दे पाएं या वो आपको ना समय दे पाएं। सिर्फ इतना ही रहे कि टेलीफोनिक टॉक हो जाए, इतना ही पॉसिबल हो सकता है, या वीडियो के थ्रू बातचीत हो जाए आपकी। लेकिन जो फेस टू फेस मिलना, आमने सामने का मिलना जुलना होता है, बातचीत होती है, या कहीं आप जा रहे हैं, कहीं रेस्टोरेंट में जा रहे हैं या कहीं घूमने जा रहे हैं, वो चीज़ 12 जुलाई के बाद दिखाई नहीं पड़ रही है आप मेष लगन राशि के जो एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर्स के लोग हैं उनके केस में। आगे बात करेंगे कि भाई आप मेष लगन राशि के जो हमारे ऐसे मित्र हैं कि जिनका पहले कहीं रिलेशनशिप था, यानी कि आज की डेट में आप पूरी तरह से शत प्रतिशत, सौ परसेंट, हंड्रेड परसेंट आप नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन में चल रहे हैं, तो क्या अब ये नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन जो बन गई है ये इस महीने भी बरकरार रहेगी या इसमें कुछ सुधार होने के चांसेस रहेंगे ग्रहों के आधार पर? ये अब हम आपसे बात करने वाले हैं। साथियों ध्यान से सुनिएगा आप हमारी बात को। देखिए क्या है कि माह के आरंभ से आपके माइंड में, आपके दिमाग में अपने उस मित्र के प्रति थोड़ा बहुत गुस्सा, क्रोध अवश्य रहेगा और कुछ चीज़ों को लेकर के तो कुछ ज़्यादा रहेगा, और लेकिन धीरे धीरे ये चीज़ें इसमें कमी आएगी। जैसे जैसे महीना आगे बढ़ेगा, डेट्स आगे बढ़ेंगी महीने की, वैसे वैसे ये इसमें निरंतर कमी आएगी। आपके सोच बदलेगी, आपका विचार बदलेंगे उनके प्रति, अपने मित्र के प्रति। तो ये तो आपको लेकर के मैंने बताया। आपके मित्र का आपके प्रति कैसा रहेगा जिसके साथ अब आप पूरी तरह से सेपरेशन में या नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन में, उनकी तरफ से भी कुछ आपको इस प्रकार के मैसेजेस या संकेत कहें मिल मिलेंगे कि जिनको लेकर के आप थोड़ा कंफ्यूज भी हो सकते हैं। कुछ ऐसे संकेत मिल सकते हैं कि आपको लगेगा कि भाई बहुत पॉजिटिव साइन है, और पता चला कि एक दिन बाद या दो दिन बाद कुछ ऐसा संकेत मिल गया कि जिसको लेकर के आप कंफ्यूज हो गए कि भाई ये क्या चीज हो रही है, अभी कल तो कुछ इस तरीके की बात थी, आज ये इस तरीके की बात हो रही है। तो ये भी चीजें आपको कंफ्यूज करेंगी। लेकिन मैं आपको बता दूं, ये समय इस तरीके की परिस्थितियां ज्यादा समय तक नहीं रहेंगी आपके साथ। जैसे ही माह का मध्य आरंभ होगा, माह माह के मध्य का, यानी कि 16 तारीख से 19 तारीख से, 19 तारीख के बाद से लेके और 31 तारीख तक जुलाई की, फिर ऐसी स्थितियां रहेंगी कि आप भी बहुत बुद्धिमत्तापूर्ण तरीके से अपनी प्लानिंग करेंगे अपने मित्र को लेकर के कि भाई अब मुझे उनको किस प्रकार से आगे हैंडल करना है, अगर मुझे उनके साथ अपनी रिलेशनशिप बनानी है या डेवलप करनी है। तो फिर आप बहुत गहराई में जाकर के विचार करेंगे, गहराई के साथ विचार करेंगे और बहुत ही कुछ अच्छे स्टेप्स आप लेंगे, और ऐसे स्टेप्स लेंगे कि जो आपका जो वो मित्र है, अगर आपको लेकर के वो कुछ थोड़ा सा कंफ्यूज्ड है या डाउट में है या थोड़ा क्रोध में है या गुस्सा है उसको या कुछ भी है आपके लेकर के, तो जब वो आपके वो स्टेप्स देखेगा 19 जुलाई के बाद, तो वो भी कहीं ना कहीं आपकी ओर उसका खिंचाव होगा, चाहे थोड़ी ही मात्रा में हो लेकिन होगा। ये सब आप जो करेंगे 19 तारीख के बाद से, जो भी मैंने जैसा कहा कि बहुत ही बुद्धिमत्तापूर्ण जो आपके डिसीजंस होंगे और उनका जो मैसेज उनको मिलेगा, उसके कारण उनके व्यवहार में भी, उनकी सोच में भी परिवर्तन आएगा, चाहे बहुत मामूली ही क्यों ना हो। इतना आप इतना करने में सक्सेस अवश्य होंगे इस माह।
यानी कि ये भी एक बहुत बड़ी बात हो जाती है कि जहां आपका मित्र आपको सुनने को तैयार नहीं है, आपकी बात मानने को तैयार नहीं है, कम से कम अब इतनी सोच तो आपने बदली अपने एफर्ट से और अपनी थोड़ा सा दिमाग लगा करके माइंड अप्लाई किया जब आपने, तो उसके कारण जो है जो सोच उनकी बदली, ये ये भी अपने आप में एक बहुत बड़ा अचीवमेंट है। अब एक साथ तो सारे रिजल्ट्स नहीं मिलते हैं, एक ही दिन में तो कोई मैजिक तो है नहीं, कोई चमत्कार तो होगा नहीं। तो लेकिन ये जो सिचुएशन है आगे जा करके धीरे धीरे थोड़ा सा इम्प्रूव होगी। तो अभी इस महीने में तो कुछ इसी प्रकार के रिजल्ट्स आपको मिलने की संभावना बन रही है। तो मेरे प्रिय साथियों, ये था आप हमारे जो मेष लगन राशि के यानी कि जिनका एरीज असेंडेंट है उनका ये मंथली love rashifal july 2024 का। ये चर्चा अगर आपको पसंद आई है या ये वीडियो आपको पसंद आया है तो आप इसको लाइक जरूर कर दें और दूसरी बात, चैनल को भी Subscribe करना ना भूलें। अधिक से अधिक मात्रा में वीडियो शेयर करें दूसरे लोगों के साथ, ताकि वे लोग भी इस जानकारी का लाभ ले सकेंगे। और इसके अतिरिक्त अगर आप जो भी हमारे वीडियोस एस्ट्रोलॉजी के टॉपिक पर बनते हैं उनको भी देखना चाहते हैं, उनका लाभ लेना चाहते हैं और चाहते हैं कि वो सभी वीडियो समय रहते हुए विद नोटिफिकेशंस आप तक पहुंच पाएँ और आप उनका लाभ ले सकें, तो फिर बेल आइकन भी ज़रूर प्रेस कीजिएगा। तो साथियों, अब इसी के साथ अपने कार्यक्रम का करेंगे समापन और अपनी वाणी को देंगे यहाँ विराम और अपने आप सभी प्रिय दर्शक गणों से लेंगे इजाज़त। तो आप सभी का इसी के साथ साथ बहुत बहुत सहृदय धन्यवाद। जय माता दी।